ईरान समर्थित प्रॉक्सी वॉर लगातार इजराइल पर हमला कर उसे दहला रहे हैं। इजराइल के लेबनान में सैन्य घुसपैठ शुरू होने के बाद से इराक के प्रतिरोध गुट एक्टिव हो गए हैं। समूह के लड़ाके इजराइल के हर एक कोने पर ड्रोन, रॉकेटों की बौछार कर रहे हैं। इजराइल को बड़ी चोट पहुंचाने और उसके ऑपरेशन को बाधित करने के मकसद से लड़ाकों की बम वर्षा जारी है। एक बार फिर इराकी प्रतिरोध ने इजराइल पर बड़े हमले का दावा किया है। समूह ने अपने दावे की पुष्टि के लिए वीडियो फुटेज भी शेयर किया है। इराक के इस्लामिक प्रतिरोध ने इजराइल के कई इलाकों में अंधाधुंध ड्रोन और मिसाइल हमले कर हड़कंप मचाया है। इजराइल के लेबनान और गाजा में ऑपरेशन चलाए जाने के प्रतिशोध में इराकी समूह ने ताज़ा हमलों की जिम्मेदारी ली। प्रतिरोध ने बताया कि उसने बीते पाँच अक्टूबर की सुबह कामिकेज ड्रोन से तीन महत्वपूर्ण इजरायली साइट्स पर हमला किया। समूह ने अपने खतरनाक हमलों के पीछे की वजह इजराइल के नरसंहार का विरोध बताया। प्रतिशोध ने स्पष्ट शब्दों में इजराइल को चेताया कि वह इजराइल के महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों को निशाना बनाना और नष्ट करना जारी रखेगा। इस्लामिक प्रतिरोध ने इजराइल के तटीय शहर हाइफा के पास और दक्षिणी इजरायली इलाकों पर मिसाइल हमलों से जबरदस्त वार किया। समूह ने अपने हमलों की जानकारी देते हुए बताया कि ताज़ा operation advance Arqab cruise missile के साथ किया गया। हिजबुल्लाह ने हाइफा के पास इजरायली हवाई अड्डे पर रॉकेट दागकर इलाके में खलबली मचाई। इस बीच इराकी प्रतिरोध समूह के नेता ने इजराइल पर तल्ख लहजे में बड़ी धमकी दे डाली है। असेब अहल अल हक के प्रमुख कैस अल खजाली ने कहा कि हिजबुल्लाह नेता हसन नसरल्लाह के खून का एक एक कतरा बेकार नहीं जाएगा। धरती से इजरायली शासन का खात्मा हो जाएगा। हम एक प्रभावशाली जीत हासिल करेंगे। हम पूरे इलाके में, खास तौर से इराक में अन्य सभी प्रतिरोध बलों की तरह लेबनान में अपने भाइयों के साथ तब तक एकजुट हैं जब तक कि अंतिम जीत हासिल नहीं हो जाती।
बता दें कि इजराइल के बढ़ते हमलों के बीच इराकी प्रतिरोध ने मोर्चा संभाला है। हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरल्लाह की मौत के बाद से इराकी गुट ने इजराइल के खिलाफ हमले तेज कर दिए हैं। समूह ने कहा कि लेबनान के खिलाफ इजराइल के किसी भी संभावित जमीनी कार्रवाई के खिलाफ हिजबुल्लाह के साथ मिलकर सीधा टकराव करेंगे। मालूम हो कि इजराइल ने लेबनान पर अपने हमलों की रफ्तार को बढ़ाया है। हिजबुल्लाह चीफ के मारे जाने के बाद लेबनान कूच किया है। वहीं लेबनान के इस्लामिक प्रतिरोध ने कहा कि लड़ाकों ने लेबनानी सीमा से करीब पैंतालीस किलोमीटर दूर हाइफा के पास इजरायली रमत डेविड एयरबेस पर फदी वन रॉकेट दागे। ये हमला गाजा में दृढ़ फिलिस्तीनी लोगों के साथ साथ उसके सेनानियों के समर्थन में और बर्बर इजरायली उल्लंघन के जवाब में किया। लड़ाकों ने दो फलक टू मिसाइलों से सासा की अवैध बस्ती पर निशाना बनाया। अल बैट हाइट्स की ओर से बढ़ रहे एक इजरायली मरकवा टैंक को गाइडेड मिसाइल से उड़ाया। हमले में टैंक में सवार इजरायली बलों के जवान हताहत हुए। इजरायली बमबारी के जवाब में सफ़ेद और करमिल शहरों पर रॉकेटों की बौछार की। लोअर गैलीली में सखनीन शहर के पास एक और हमला हुआ, जहां हिजबुल्लाह के लड़ाकों ने A T A military industry company पर रॉकेट से हमला किया।